Sanity के अंदर कंटेंट को मॉडल करना बहुत ज़्यादा आसान है। हम लोग सिंपली Sanity के कंटेंट टाइप का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखेंगे कंटेंट टाइप क्या होता है Sanity के अंदर, क्यों उसको इस्तेमाल करेंगे और एक्चुअल में कंटेंट टाइप बनाकर आप लोगों को दिखाऊंगा ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग प्रैक्टिकली बन पाए इस टॉपिक में। Let's get started.
So guys, हम आ चुके हैं वापस अपने कोड बेस में। शिफ्ट राइट क्लिक करके सबसे पहले इस चीज़ को ओपन विद कोड करूंगा ताकि आप लोगों को वी एस कोड में दिखे। मैं इसको बंद कर देता हूँ यहाँ पर, और हमारा जो Sanity है वो यहाँ पर खुला हुआ है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ठीक है, हमने फाइल्स के बारे में बात की थी। अब हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को एक अलग लेवल पर लेके जाएंगे, लेकिन उससे भी पहले मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ कि यार हम कर क्या रहे हैं इस सीरीज़ में। बहुत सारे लोगों का सवाल था, पूछ रहे थे कि यार क्या कर रहे हैं, बनाने क्या वाले हैं। देखो यार, एक पर्सनल portfolio website बनाएंगे और उसी के अंदर एक ब्लॉग होगा जो कि आपका एक पर्सनल लैंडिंग पेज होगा। कभी भी आप किसी को अपनी वेबसाइट अ, मतलब भेजते हो तो उसको एक अच्छी वाइब्स आएंगी देखकर कि हाँ यार ये इंसान एक वेब डेवलपर है, इसने कुछ अच्छा काम किया हुआ है। आपके प्रोजेक्ट्स को देखकर कोई भी हायर कर सकता है आपको। तो इस तरह की चीज़ आप लोग इस सीरीज़ के बाद बना पाओगे, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, हम लोग मिनिमल से मिनिमल एफर्ट डाल के बहुत बढ़िया प्रोडक्ट इस सीरीज़ में बनाने वाले हैं। आपकी एक वेबसाइट होगी, जैसे मान लो किसी का नाम अभिषेक कुमार है तो वो Abhishek Kumar dot me domain खरीद सकता है। जैसे मान लो किसी का नाम let us से रितु सिंह है तो वो I am Ritu Singh dot com करके एक वेबसाइट बना सकती है और वो उसकी पर्सनल वेबसाइट होगी, उस पर ब्लॉग्स लिख सकती है, उसके ब्लॉग्स रैंक कर सकते हैं, वो इसको एक ब्लॉगिंग वाले करियर की तरफ भी लेकर जा सकती है, उसकी अपनी portfolio website तो है ही है। तो एक डेवलपर को इस तरह की वेबसाइट रखना मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, अगर आप इस तरह की वेबसाइट रखोगे तो आप लोग स्टैंड आउट करोगे। तो अब वापस आ जाता हूँ Sanity पर कि Sanity क्या है। Sanity एक स्पा है, ठीक है, ए वाला स्पा नहीं है, ठीक है ना, वो वाला स्पा नहीं है, स्पा मतलब सिंगल पेज एप्लीकेशन है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक बूस्टेड प्लान एक्सेस नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, आप लोग बूस्टेड प्लान को एक्सेस कर सकते हो। Playlist को भी ज़रूर से एक्सेस कर लेना क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सब कुछ मैं यहीं पर डालने वाला हूँ। तो आपका जो बुकमार्क वाला बटन है उसको दबाकर आप Playlist को भी एक्सेस कर लेना। और पिछले वाला जो वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को देखने को मिलेगा एक बूस्टेड प्लान, ठीक है।
Question.
तो आप लोग ये बूस्टेड प्लान देख सकते हो। एक एक करके इन कमांड्स को रन करना, बहुत सारे लोग कह रहे थे चल नहीं रहा कमांड, एक एक करके रन करना है यार, ठीक है, एक एक करके रन करोगे डेफिनेटली चलेगा। अब मैं लॉगिन करूंगा, ठीक है, आप लोग नीचे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में उस पर क्लिक करना और उसके बाद लॉगिन करना। मैं अब साइन इन विद गिटहब करने वाला हूँ और यहाँ पर ऑथराइज करने वाला हूँ Sanity.io को, ठीक है। तो मैं लॉगिन कर रहा हूँ, ये मुझसे पूछ रहा है कि do you agree the term, subscribe to the newsletter. अगर आप चाहते हैं इनका न्यूज़ लेटर आपके ईमेल पर आए तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं और फिर इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हैं बेसिकली, ठीक है। सो आप लोग जैसे ही लॉगिन करोगे आप लोगों को देखने को मिलेगी ये चीज़, आपका जो प्रोजेक्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमने पोर्टफोलियो नाम से एक प्रोजेक्ट बनाया था, वो हमें देखने को मिल रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो देखो ये मुझे बता रहा है कि यहाँ पर ट्वेंटी जी बी बैंड मिलेगी, एपीआई रिक्वेस्ट इतनी मिलेंगी, सीडीएन रिक्वेस्ट 1 मिलियन मिलेंगी, तो सब कुछ आप लोगों को देखने को मिल रहा है। और अगर आपने बाय एनी चांस ये यूज़ नहीं किया, मेरा कूपन कोड यूज़ नहीं किया, तब आपको ये सारे बेनिफिट्स नहीं मिल पाएंगे, आई एम सॉरी। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है ना उसके थ्रू ही साइन अप करना, मैं बार बार आप लोग को बता रहा हूँ, तो ये आप लोगों को सब मिल जाएगा, ठीक है। वरना फॉलो अलॉन्ग करने में दिक्कत होगी, फिर मेरे से मत कहना। अब ये करने के बाद आपका यहाँ पर बूस्टेड फ्री प्लान लिख कर आएगा, यानी कि आप लोगों को ये सारी की सारी जो यूजेज लिमिट्स हैं बढ़ी हुई मिल गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं ये क्या चीज़ है। ये जो हमारा यहाँ पर कोड है, आप बिल्कुल भी ये मत समझना कि यहाँ पर डेटा सेव हो रहा है, नहीं, यहाँ डेटा सेव नहीं हो रहा है। ये जो कोड लिखा हुआ है ये सिर्फ लोकल वर्जन है कंटेंट एडिटर का, जो एक्चुअल कंटेंट है वो कंटेंट लेक पर है। अब वो कहोगे कंटेंट लेक क्या होता है, मैं समझाता हूँ आप लोगों को। जब आप Sanity.io यूज़ करते हो तो Sanity आपके कंटेंट को संभालता है, ठीक है। Sanity आपके कंटेंट को संभाल रहा है। यहाँ पर आप लोगों का जो कंटेंट है वो Sanity के पास है, Sanity ने संभाल कर आपका कंटेंट रखा हुआ है, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो आपका डेटा है वो आपकी लोकल मशीन में है या फिर कहीं और है। Sanity संभाल रहा है, वो कैसे संभाल रहा है वो Sanity की जिम्मेदारी है। आप लोगों को बस अपना कंटेंट जो है स्ट्रक्चर करना है, ये एक बात हो गई। दूसरी बात ये कि किस तरह से आप लोग Sanity के अंदर अपने डेटा को ऐड करोगे। तो हम लोग क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट टाइप की बात करते हैं, ठीक है। तो मैं काम करूँगा, Sanity डॉक्यूमेंटेशन सर्च करूंगा, क्योंकि मैं देखो रटता तो हूँ नहीं, अगर आप लोग मुझे जानते हो आपको पता है कि मैं ना रटता हूँ ना रटवाता हूँ किसी चीज़ को, और रटवाने वालों को मैं जो है अच्छी नज़र से नहीं देखता हूँ, ठीक है। तो रटना नहीं है, कोडिंग में समझने वाली चीज़ें होती हैं, रटने वाली चीज़ें नहीं होती हैं। देख लो मैं कौन सी लिंक फॉलो कर रहा हूँ, Sanity की डॉक्यूमेंटेशन के अंदर मैं आ चुका हूँ, ठीक है। तो Sanity की डॉक्यूमेंटेशन में आने के बाद आप लोगों को यहाँ पर दिखेगा Sanity is getting started. मैं तो कहूँगा कि यार अगर टाइम मिलता है तो उसको पूरा पढ़ो, लेकिन कभी-कभी पूरा पढ़ना मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपको बताता हूँ हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट अ स्कीमा पर जाएंगे। ये बस इतना लिखा हुआ है कि Sanity, जो मैंने बातें आपको बताई बेसिकली वही लिखी हुई है, ठीक है। तो ये सारी की सारी फाइल्स हैं, आपको एक एक फाइल स्ट्रक्चर में डीप डाइव अभी करने की ज़रूरत नहीं है, मेरी बात सुन लो पहले। अब यहाँ पर आपको अपना पहला डॉक्यूमेंट टाइप जो है वो बनाना है। तो बेसिकली हमें करना क्या है, जैसे मान लो मुझे ब्लॉग बनाना है लेटेस्ट से, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर एक ब्लॉग डॉट जे एस बनाऊंगा। तो स्कीमा के अंदर मैं क्या करूँगा, एक फाइल बनाऊंगा ब्लॉग डॉट जे एस, ठीक है। और इसके अंदर मैं ये पेस्ट कर रहा हूँ, तो पैट की जगह पर मैं इसका नाम रखूँगा ब्लॉग, टाइप ये रहेगा डॉक्यूमेंट, टाइटल इसका मैं रखूँगा ब्लॉग लेटर से, ठीक है। और इसके बाद जो फील्ड्स होंगी इसमें वो कौन-कौन सी हो सकती हैं। सबसे पहले मैं कहूँगा ब्लॉग का टाइटल, ठीक है। तो नेम टाइटल है, टाइप स्ट्रिंग है और टाइटल इसका टाइटल रखूँगा, ठीक है। अब ये वाला टाइटल क्या है और ये नेम क्या है ये मैं आप लोगों को अभी बताऊँगा। फिर उसके बाद मैं एक फील्ड और इसके अंदर ऐड करना चाहूँगा, और Sanity के अंदर जब आप फील्ड्स ऐड कर रहे हो, ठीक है, मैं जस्ट आप लोग को दिखाना चाहता हूँ कि आप लोग कौन-कौन से टाइप्स यूज़ कर सकते हो। कंटेंट मॉडलिंग में हम आए, अ, मतलब मैं भी ढूंढ ही रहा हूँ, मुझे रटा हुआ नहीं है कि क्या चीज़ कहाँ पर है, ठीक है। तो मैं बस ये देखने की कोशिश कर रहा हूँ Sanity के डॉक्यूमेंटेशन के अंदर कि कौन-कौन से टाइप्स मौजूद हैं, ठीक है। तो मैं अगर Sanity स्टूडियो के अंदर जाऊँ तो मुझे टाइप्स चाहिए, मैं कंट्रोल एफ टाइप्स करता हूँ, ठीक है। स्कीमा टाइप्स, ठीक है, यहाँ पर आ गया देखो स्कीमा टाइप्स। मतलब मैं भी कोई रट के नहीं बैठा उस चीज़ को, जस्ट आपको बता रहा हूँ। तो देखो ये सारे टाइप्स हैं, एरे है आपके पास, ब्लॉक है आपके पास, बुलियन है, डेट है, डेट टाइम है, डॉक्यूमेंट है, फाइल है, तो ये सारी की सारी चीज़ें आपके पास हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो name of any valid schema types, ये टाइप है, फिर टाइटल आप लोग जो भी ह्यूमन रीडेबल देना चाहते हो। तो अभी चीज़ों को सिंपल रखने के लिए मैं क्या करूँगा, आऊँगा यहाँ पर और मैं इसी चीज़ को रेप्लिकेट करूँगा, ठीक है। मैं ज़्यादा, अ, बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता चीज़ों को। मान लो मैंने टाइटल लिखा और मैंने कंटेंट लिख दिया। अब कंटेंट स्ट्रिंग मैं कभी नहीं बनाऊंगा, याद रखना, जस्ट मैं आप लोगों को समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, कि ये चीज़ क्या है, ठीक है। ये मैंने किया और इसके बाद मैं मान लो यहाँ पर टाइम स्टैम्प लिखता हूँ और टाइप में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि डेट टाइम हम लोग लिखेंगे। तो मैंने इसको नई टैब में खोला है डेट टाइम को, और यहाँ पर जो है इसका एक एग्जाम्पल हमको मिल गया। देखो नेम लॉन्च एट, मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से डाल दूँगा, इसे कॉपी करूँगा टाइम स्टैम्प को, और टाइप में मुझे डेट टाइम लिखना था, मैं इसको फॉर्मेट करूँगा और मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ भी, जस्ट मैं देखना चाहता हूँ अपने Sanity को कि ये किस तरह से काम कर रहा है। अब क्या होगा कि जब मैं यहाँ पर यान स्टार्ट लिखूंगा, यान स्टार्ट रन करने से Sanity स्टार्ट रन हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि पैकेज डॉट जेसन जो फाइल है हमारी उसके अंदर कॉन्फ़िगर हो रखी है ये चीज़, ठीक है। तो याद रखना ये चीज़ आप लोग। तो यहाँ पर अगर मैं आपको स्क्रिप्ट दिखाऊँ तो देखो स्टार्ट में Sanity स्टार्ट यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं जाऊँगा इस यूआरएल पर local host colon triple three triple three log in करूँगा। ये कह रहा है भाई प्रोवाइडर को चूज़ कर लो, तो मैं गिटहब को चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये मुझे, अम, Sanity स्टूडियो में लेकर जा रहा है और ये कह रहा है will generate a U I here as soon as you build your first schema, ठीक है। तो हमारा जो ब्लॉग है वो यहाँ पर दिख क्यों नहीं रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं दिख रहा है हमारा ब्लॉग, क्योंकि जो ब्लॉग डॉट जे एस हमने बनाया है उसको हमें स्कीमाज में इंपोर्ट भी करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ब्लॉग को रखूँगा और ब्लॉग क्या है, ब्लॉग को इम्पोर्ट करूँगा, import blog from dot blog, ठीक है। अभी मैं इसको सेव कर रहा हूँ, ये कंपाइल कर रहा है और फाइनली इसने देखो मुझे यहाँ पर ब्लॉग दिखा दिया, ठीक है। वाओ, गुड न्यूज़, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर एक नया ब्लॉग बना सकते हैं, ठीक है। मान लो मैं एक नया ब्लॉग बनाना चाहता हूँ जिसका नाम मैं रखना चाहता हूँ JavaScript ट्यूटोरियल, ठीक है। और मान लो मैं यहाँ पर कंटेंट में लिखना चाहता हूँ this is complete JavaScript ट्यूटोरियल, ऐसे कभी भी हम कंटेंट को स्टोर करेंगे नहीं, याद रखना। ब्लॉग के कंटेंट को कभी भी स्ट्रिंग के तौर पर हम लोग स्टोर नहीं करेंगे, लेकिन जस्ट आप लोग को बता रहा हूँ। अब देखो मैंने इसको बताया कि ये डेट टाइम है और इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पर आप देख सकते हो मुझे ये चीज़ दे दी। कितना बढ़िया है यार ये, कितना बढ़िया है। अब यहाँ पर मान लो मैंने इसको सेव किया, ठीक है, मान लो मोहन यहाँ से एडिटिंग कर रहा है, ठीक है, और मान लो सोहन को भी एक्सेस है, सोहन यहाँ से एडिटिंग कर रहा है, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा अभी, रियल टाइम में चेंजेस सिंक होते हैं। अभी तो सिर्फ एक यूज़र है हमारा। मान लो मैंने इसको ट्यूटोरियल टू कर दिया यहाँ पर, ठीक है, आप देखना यहाँ पर क्या होगा, यहाँ भी चेंज हो जाएगा वो, ठीक है। तो रियल टाइम में लोग जो है कोलैबोरेट करके इसको चेंज कर सकते हैं, मतलब देख रहे हो how awesome is that. मान लो इसने टू हटा दिया, इसने कहा नहीं यार टू नहीं चाहिए, हटा दिया, तो यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा रियल टाइम में, मल्टीपल यूजर्स होंगे तब भी, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिखा रहा है, ये यहाँ पर लिख कर आ रहा है CodeWithHarry is editing this document. अगर मान लो पांच लोग और होते वो भी दिखाए जाते हैं यहाँ पर कि भाई ये इंसान एडिट कर रहा है इस डॉक्यूमेंट को, ये इंसान एडिट कर रहा है इस डॉक्यूमेंट को, जो कि मेरे हिसाब से Sanity के बारे में एक बहुत ही यूनिक चीज़ है और एक बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, ठीक है। अब मैं अगर इस डॉक्यूमेंट को पब्लिश कर देता हूँ, ठीक है, मैंने यहाँ पे पब्लिश कर दिया तो डॉक्यूमेंट वॉज पब्लिश, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट जो है पब्लिश हो चुका है। अब मैं इसको रिलोड करूँगा और ये डॉक्यूमेंट मुझे यहाँ देखने को मिलेगा। मैं और डॉक्यूमेंट्स भी बना सकता हूँ, यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करके, ज़रूरी नहीं है मैं एक ही ब्लॉक बना सकता हूँ, मैं मल्टीपल ब्लॉक्स बना सकता हूँ। मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ ब्लॉक टू, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ कंटेंट फॉर ब्लॉक टू, ठीक है, और इसके बाद फाइनली मान लो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख देता हूँ, ठीक है, और मैं फाइनली इसको पब्लिश कर देता हूँ लेटेस्ट से। तो यहाँ पर मेरा ब्लॉग टू भी आ जाएगा। तो मेरे पास JavaScript ट्यूटोरियल है, मैं इसको यहाँ से बंद करता हूँ और मेरे पास ब्लॉग टू है। तो जब मैंने इसको बंद किया, आप देखो यहाँ से जो सर्कुलर इमेज थी वो चली गई, ठीक है। अभी तो सिर्फ मुझे एक्सेस है इस प्रोजेक्ट का, मान लो दस लोग और एडिट कर रहे होते तो मैं एक्चुअल में देख सकता हूँ कि कौन कौन बैठा हुआ है इसको एडिट करने के लिए, खोल के कौन कौन बैठा है, ठीक है। ये देख सकता हूँ कि इस पर्टिकुलर एंट्री को, ठीक है, ब्लॉग के अंदर ये जो JavaScript ट्यूटोरियल इंस्टेंस है इसको कौन कौन खोल के बैठा हुआ है और एडिट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लॉन्च शेड्यूल्ड एड जो है, ये वाली जो टाइटल होता है, ये जो टाइटल यहाँ पर हमने देखा था, ये वो चीज़ होती है जो हमको देखने को मिलती है। नेम क्या होता है, नेम लॉन्च एट है, इसका नेम जो कि इंटरनली यूज़ हो रहा है वो ये है। फिर इसके बाद टाइप इसका डेट टाइम है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को I hope समझ में आ गई कि क्या होता है, ठीक है। आप इस तरह से जितने मन चाहे ब्लॉग्स ऐड कर सकते हैं और इस तरह से अपने कंटेंट को मैनेज कर सकते हैं, और Sanity बहुत बढ़िया काम करता है इस चीज़ को आपके लिए आसान बनाने के लिए। दोबारा आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो कंटेंट होता है Sanity का, वो Sanity खुद मैनेज करती है, ठीक है। आपके पास नहीं है कंटेंट, ऐसा नहीं है कि जो ब्लॉग डॉट जे एस है यहाँ पर कंटेंट है, ये जस्ट एक स्ट्रक्चर है जो कि कन्वे हो चुका है Sanity.io में। आपका जो प्रोजेक्ट है Sanity.io में उसको कन्वे हो चुका है। कोई भी चीज़ यहाँ पर आपकी लोकली नहीं है, ऐसा नहीं है कि लोकली आपका डेटा स्टोर हो रहा है। ये चीज़ आप लोगों को याद रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है।
एक चीज़ और बताऊंगा आप लोगों को, ये जो स्टूडियो है इसको स्टूडियो कहते हैं, ठीक है। जब भी मैं स्टूडियो बोलूँगा उसका मतलब होगा Sanity का स्टूडियो, इसको स्टूडियो बोला जाता है इस पूरी चीज़ को, ठीक है। तो स्टूडियो का मतलब आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। अब अगर आप लोग Sanity की डॉक्यूमेंटेशन पर आओगे तब आपको देखने को मिलेगा कि कुछ ऑप्शंस भी आप लोग ऐड कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं इस चीज़ को एक्सप्लोर करूँ और कॉपी करूँ और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूँ, यानी कि जो लॉन्च शेड्यूल ऐट में मैंने यहाँ पर ऑप्शंस लिखे हैं, मैं आप लोग इंश्योर करना कि यहाँ पर कोई भी JavaScript एरर ना हो, ठीक है। इसको सेव किया मैंने और सेव करने के बाद मैं सिंपली क्या करूँगा, इसको रिलोड करूँगा और इसको रिलोड कर दिया मैंने, रिस्टोरिंग Sanity स्टूडियो। और यहाँ पर आप लोग देखना, अब अगर मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट को अपने देखूँगा, अब यहाँ पर देखो पब्लिश्ड है, पब्लिश्ड मुझे दिखा रहा है, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर इसको एडिट करता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं इसको एडिट करना शुरू करूँगा क्या होगा कि एक ड्राफ्ट वर्जन जो है इसका स्टोर हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो एक ड्राफ्ट वर्जन जो है वो यहाँ पर सेव हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर देखना कि मान लो मैंने इसको चेंज किया, मैंने इसको मान लो ब्लॉग टू डी डी कर दिया, ठीक है। तो इसका एक ड्राफ्ट वर्जन ऑलरेडी जो है Sanity ने सेव कर लिया है। अब ये देखते हैं कि यहाँ पर ये लिखने से क्या हुआ। तो जो डेट का फॉर्मेट था, मान लो मैं डी डी एम एम कर देता हूँ इसको, जिसमें आप लोग को दिखाना चाहता हूँ, मान लो मैं इसको डी डी एम एम कर देता हूँ, मैं इसको रिलोड करता हूँ, ठीक है। अगर मैं सिर्फ डी डी एम एम में डेट को देखना चाहता हूँ तो आप लोग को देखने को मिलेगा जो डेट है हमारी डी डी एम एम में दिखाएगी, ठीक है। तो इस तरह ऑप्शंस को हम ट्वीक कर सकते हैं। और टाइम स्टेप 15 का मतलब ये है कि मैं अगर यहाँ पर कुछ इस तरह से क्लिक करूँ और उसके बाद लेटेस्ट से मैं जाना चाहता हूँ दूसरे टाइम में, तो देखो 0, 15, 30, 45 कर रहा है। अगर मैं इसको 5 बना दूँ ना, मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैं इसको 5 बना दूँ, सेव करूँ, तब आप लोग यहाँ पर देखना कि हम लोगों को कितना स्टेप मिलेगा। देखो यहाँ पर मैंने क्लिक किया, देखो इतने सारे, हर 5 मिनट पर हम लोग को एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से ऑप्शन को ट्वीक कर सकते हैं हम लोग। एक चीज़ और बताना चाहूँगा जो कि मुझे Sanity के बारे में बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है, वो है करंट वर्जन। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि कौन कौन से वर्जन डिप्लॉय हुए हैं। सबसे पहले मैंने क्रिएट किया था, फिर मैंने पब्लिश किया, फिर मैंने एडिट किया, और यहाँ से भी आप लोग डिस्कार्ड कर सकते हैं चेंजेस। मान लो मैंने कुछ चेंजेस किया, मैं चाहता हूँ अरे यार मैंने ये क्या कर दिया, ठीक तो था, तो मैं क्या करूँगा, डिस्कार्ड चेंजेस कर दूंगा, ठीक है। मान लो मैंने, मैं इसको कंफर्म भी कर दूंगा, ऑब्वियसली एक बार पूछेगा क्योंकि पहले ब्लॉग 2 था, ब्लॉग डी डी है, तो डिस्कार्ड हो चुका है, ठीक है। अब मान लो हुआ क्या कि किसी ने इस ब्लॉग में कुछ ऐसी चीज़ ढूंढ ली जो कि बहुत ज़्यादा गलत है, मतलब इतनी गलत है कि लोगों को इससे प्रॉब्लम होने लगेगी, ठीक है। मान लो मैंने JavaScript का एक ट्यूटोरियल लिखा एंड नोइंगली या अननोइंगली मैंने कुछ गलत लिख दिया, कोई कोई कॉन्सेप्ट गलत बता दिया, तो डेफिनेटली मैं अनपब्लिश करूँगा उसको इमीडिएटली जैसे ही मुझे पता चलेगा, ठीक है। जस्ट यूज़ केस आप लोगों को मैं एक मॉडल यूज़ केस बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं अनपब्लिश करूँगा, तो जैसे ही मैं इसको अनपब्लिश करूँगा एपीआई के रिस्पॉन्स में ये देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक और जो यूज़ केस इसमें आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलता है वो मुझ जैसे कंटेंट क्रिएटर्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। जैसे कभी कभी हमें क्या करना होता है, जैसे मान लो मैंने JavaScript का फर्स्ट ट्यूटोरियल लिखा, इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी होगी जो कि सेकंड ट्यूटोरियल में भी मैं लिखूंगा। फॉर एग्जांपल मैं लिखना चाहता हूँ, मान लो टाइटल है वो काफ़ी सिमिलर होगा, ठीक है। जैसे अगर आप मेरे वीडियोस देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि कोई भी एक Playlist अगर हम उठाएं तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा portfolio website plus blog using Sanity I O one, फिर अगली वाली जो वीडियो होगी उसमें टू होगा, ठीक है। तो मैं चाहूँगा मैं डुप्लीकेट कर लूँ कंटेंट को, तो Sanity के अंदर वो चीज़ बहुत ईजिली हो जाती है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर इसको डुप्लीकेट करूँ तो देखना आप लोग इसका एक डुप्लीकेट वर्जन बन जाएगा। देखो एक डुप्लीकेट बन गया। अब मैं यहाँ पर जो मुझे चेंजेस करने हैं वो करके मान लो मैं टू कर देता हूँ इसको और मैं इसको पब्लिश कर सकता हूँ। तो ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगती है। But is this all about Sanity? Definitely not. आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि आ, कम से कम कोडिंग करके एक खूबसूरत से खूबसूरत वेबसाइट, यानी कि ऐसी वेबसाइट जिसको देख के आप भी कहोगे वाओ, आपको यार ये मैं बना सकता हूँ, ये मैं बना ही नहीं सकता। अगर आप लोग एक एब्सोल्यूट बिगिनर हो तो आपके मुंह से सबसे पहले यही निकलेगा, लेकिन आप बनाओगे और मैं बनवाऊंगा, भरोसा करना और फॉलो करो इस सीरीज़ को, बहुत मज़ेदार सीरीज़ है। अगर आपने ये छोटी सी सीरीज़ होने वाली है, बहुत बड़ी सीरीज़ नहीं बनाऊँगा, बहुत ही छोटी सीरीज़ बनाऊँगा, और ये आपने अगर फॉलो कर दी तो आपके पास होगी अपनी एक पर्सनल portfolio website और ब्लॉग जिसमें आप लोग कंटेंट डाल पाएंगे। और इस चीज़ का फ़ायदा तो ज़रूर से उठा लेना क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं, सब लोग इसको क्लेम ज़रूर कर लेना और इस Playlist को भी एक्सेस कर लेना अगर आप लोग कंटिन्यू करना चाहते हो उस Playlist के साथ, ठीक है। But whatever irrespective of what, आप लोग इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, ठीक है। Playlist को एक्सेस कर लेना, बुकमार्क कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.